ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। आप सभी को परिवर्तिनी एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव आप पर बनी रहे। जगत के पालनहार भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा की प्राप्ति के लिए, उनकी प्रसन्नता के लिए Ekadashi का व्रत धारण किया जाता है। हर महीने में दो बार Ekadashi का व्रत आता है, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरा कृष्ण पक्ष में, और प्रत्येक Ekadashi का अपना विशेष महत्व होता है। इसी प्रकार से भाद्रपद मास की जो Ekadashi होती है, शुक्ल पक्ष की Ekadashi, उसे परिवर्तिनी एकादशी कहा जाता है। और ऐसी मान्यता है, मतलब शास्त्रों में ऐसा वर्णित है कि भगवान श्री हरि विष्णु जो कि हरिशयनी Ekadashi से देव उठनी Ekadashi तक योग निद्रा की अवस्था में होते हैं और चातुर्मास के इस चार महीने के शयन काल के दौरान भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की Ekadashi को भगवान श्री हरि विष्णु करवट बदलते हैं। इसलिए भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की Ekadashi को परिवर्तिनी एकादशी कहा जाता है और ये Ekadashi डोल ग्यारस के नाम से भी जानी जाती है, जल झूलनी Ekadashi और पद्मा Ekadashi के नाम से भी जाना जाता है। और इस बार परिवर्तिनी एकादशी का व्रत दो दिन रखा जाएगा, 25 सितंबर को यानी कि सोमवार के दिन भी और 26 सितंबर को यानी कि मंगलवार के दिन भी। तो आज की वीडियो में आप जानेंगे कि Ekadashi तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, व्रत हमें कब धारण करना है, द्वादशी तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी और हरिवासर की समाप्ति का समय क्या होगा, पारण करने का यानी कि व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त क्या होगा। इसके साथ ही परिवर्तिनी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए, संपूर्ण पूजा विधि आपसे शेयर करूंगी। और कुछ ऐसे उपाय जिन्हें आज के दिन आपको ज़रूर करना चाहिए, अगर आप व्रत करते हैं तब भी आपको करना चाहिए और जो भक्त व्रत नहीं करते हैं उन्हें भी आज के दिन इन उपायों को ज़रूर करना चाहिए। तो आज की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देखिए। अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। यही एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो ज़रूर ही किया करें। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगाएं, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्न हो या कोई भी विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। बात करते हैं सबसे पहले कि Ekadashi तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है। देखिए, Ekadashi की तिथि प्रारंभ हो जाएगी 25 सितंबर को सुबह सात बजकर छप्पन मिनट पर और Ekadashi तिथि समाप्त हो रही है 26 सितंबर को सुबह पाँच बजकर एक मिनट पर। और Ekadashi का व्रत हमेशा सूर्योदयकालीन तिथि के अनुसार रखा जाता है, लेकिन इस बार 25 सितंबर को भी सूर्योदय काल में Ekadashi तिथि आपको नहीं प्राप्त होगी और 26 सितंबर को भी सूर्योदय काल में Ekadashi की तिथि नहीं मिलेगी।
25 सितंबर को सूर्योदय काल में दशमी तिथि व्याप्त होगी और 26 सितंबर को द्वादशी तिथि सूर्योदय काल में व्याप्त होगी। इसलिए Ekadashi के व्रत को लेकर इस बार विद्वानों में मतांतर है कि 25 को व्रत करें या फिर 26 को। तो इसके अनुसार ही कई ऐसे समुदाय हैं जहां पर 25 सितंबर को ये व्रत रखा जाएगा और कई स्थानों पर 26 सितंबर को भी Ekadashi का व्रत रखा जाएगा। तो आप अपनी इच्छा के अनुसार जिस भी दिन व्रत कर सकते हैं, मतलब आप जिस भी समुदाय को मानते हैं, जिस गुरु को फॉलो करते हैं, उसके अनुसार आप 25 सितंबर को या फिर 26 सितंबर को व्रत कर सकते हैं। जिस दिन आप Ekadashi का व्रत धारण करेंगे उससे एक दिन पहले दशमी तिथि के नियम का आपको पालन करना होगा। जैसे कि अगर आप 25 सितंबर को ये व्रत कर रहे हैं तो 24 सितंबर को दशमी तिथि के नियम का पालन करेंगे और अगर आप 26 सितंबर को व्रत कर रहे हैं तो फिर 25 सितंबर को आपके लिए दशमी तिथि का पालन करना अत्यंत अनिवार्य होगा। और हाँ, कई भक्त ऐसे भी हैं जो कि दोनों दिनों के व्रत कर रहे हैं। तो अगर आप दोनों दिन के व्रत करते हैं, जैसे कि 25 सितंबर और 26 सितंबर दोनों दिन Ekadashi का व्रत धारण करना चाहते हैं, तो ऐसे में आप 24 सितंबर को दशमी तिथि के नियम का पालन करेंगे और 27 सितंबर को व्रत का पालन करेंगे। अब बात करें कि दशमी तिथि का नियम क्या होता है, तो देखिए, दशमी तिथि के दिन शुद्ध और सात्विक भोजन लेना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार एक ही बार भोजन करना चाहिए दशमी तिथि के दिन दोपहर के समय में। और अगर आप दो बार भोजन करते भी हैं तो ये जरूर ध्यान रखिए कि शाम को सूर्यास्त होने के बाद भोजन आपको नहीं करना है, इससे पहले आप भोजन कर लीजिए। सूर्यास्त होने के बाद अन्न का और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। और Ekadashi का व्रत करने वाले को दशमी तिथि से ही भूमि पर शयन करना चाहिए, ऐसा शास्त्रों का विधान है। तो अगर संभव हो तो भूमि पर शयन कीजिए, नहीं तो अपने बिस्तर की शुद्धता का ध्यान अवश्य रखिए। ब्रह्मचर्य का पूर्ण रूप से पालन करना चाहिए। इसके बाद जैसे कि आप Ekadashi का व्रत करते हैं या बिना व्रत के भी भगवान श्री विष्णु की पूजा करना चाहते हैं तो आप प्रातःकाल जल्दी उठ जाइए। प्रयास कीजिए कि ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं भी कर पाते हैं तो भी सूर्योदय से कुछ देर पहले अवश्य जग जाइए ताकि सूर्योदय से पहले आपका स्नान हो जाए। तो प्रातःकाल जल्दी उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर आपको सबसे पहले स्नान करना है। अब आप चाहें तो किसी पवित्र नदी में जाकर भी स्नान कर सकते हैं अगर ऐसा संभव है तो, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं भी कर पाते हैं तो अपने घर में गंगा जल मिश्रित जल से स्नान कर लीजिए। मतलब जल में आपको थोड़ा सा गंगा जल मिलाना है, फिर आप उसी जल से स्नान कर सकते हैं। एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है, गंगा जल पात्र में पहले डालना है, फिर आपको जल से उस पात्र को भरना है, तभी इसे गंगा जल माना जाता है। अगर आप जल भरकर उसमें गंगा जल डालते हैं तो फिर वो सामान्य जल ही रहता है। तो इस बात का भी ध्यान आपको ज़रूर रखना है। तो स्नान करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। उसके बाद अपने घर के मंदिर में आपको जिस प्रकार से आप प्रतिदिन पूजा करते हैं, सभी देवी देवता जो विराजित हैं आपके घर में, उनकी पूजा कर लीजिए। इसके बाद आपको अपने व्रत का संकल्प लेना है। अच्छा, आप चाहें तो मानसिक रूप से, जैसे कि आप सुबह सोकर उठते हैं उस समय ही अपने बिस्तर पर बैठे हुए ही अपने दोनों हाथ जोड़कर और भगवान श्री विष्णु का ध्यान करके अपने व्रत का संकल्प ले सकते हैं।
और फिर पूजा करते समय भी विशेष रूप से भगवान श्री विष्णु के सामने संकल्प लेना चाहिए कि आज हम व्रत धारण कर रहे हैं परिवर्तिनी एकादशी का। हे जगत के पालनहार, हे श्री हरि विष्णु, आपकी कृपा से मेरा ये व्रत निर्विघ्न पूर्ण हो, इस प्रकार से प्रार्थना करना चाहिए। व्रत में जाने अनजाने कोई भूल चूक हो, इसके लिए भी क्षमा प्रार्थना करना चाहिए। इसके बाद विधि विधान से भगवान श्री विष्णु की पूजा की जाती है। आप चाहें तो अलग से चौकी लगाकर कलश की स्थापना करके भी पूजा कर सकते हैं, या फिर घर के मंदिर में जहां पर भगवान श्री हरि विष्णु विराजित हैं वहीं पर आप उनकी पूजा कर सकते हैं। तो ये पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है। आप चाहें तो चौकी लगाएं या फिर बिना चौकी के भी पूजा कर सकते हैं, कोई ऐसा ज़रूरी नियम नहीं है। भगवान श्री हरि विष्णु का अभिषेक आपको पंचामृत से करना चाहिए। दूध, दही, घी, शहद, शक्कर पांचों चीज़ें मिलाकर पंचामृत से भगवान श्री विष्णु का अभिषेक कर लीजिए। फिर जल से अभिषेक कीजिए। इसके बाद उन्हें पीले वस्त्र अर्पित कीजिए, पीले पुष्प उन्हें अर्पित कीजिए, पीले चंदन से उनका श्रृंगार कीजिए और भगवान श्री हरि विष्णु को ऋतु फलों का भोग अर्पित कीजिए। इसके अलावा आप चाहें तो सफ़ेद मिठाई का, दूध से बनी हुई मिठाइयों का भोग लगा सकते हैं, या फिर आप चाहें तो जैसे कि अगर आपके पास सफ़ेद मिठाई ना हो लेकिन अगर आपके पास कच्चा दूध है तो आप इस दूध में थोड़ा केसर डालकर और शक्कर डालकर भगवान श्री विष्णु को भोग अर्पित कर सकते हैं। और हाँ, सुबह की पूजा अपने समय के अनुसार आप संक्षिप्त रूप से कर सकते हैं, मतलब पंचोपचार विधि से भी कर सकते हैं, धूप, दीप, पुष्प इत्यादि अर्पित करके। पूजा करते समय मंत्रों का जप करते रहिए और पूजा पूर्ण करने के बाद उनकी आरती कर लीजिए। फिर विशेष पूजा शाम के समय कीजिए, मतलब अगर आपके पास समय हो तो सुबह शाम दोनों समय कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास सुबह समय ना हो इतना तो आप शाम के समय विशेष पूजा रखिए, क्योंकि वैसे भी एकादशी की रात्रि में हम जागरण करते ही हैं, तो आपसे जितना समय हो सकेगा आप रात्रि में जागकर भगवान के मंत्रों का या फिर जो भी आप पूजा विशेष करना चाहते हैं कर सकते हैं। और हाँ, सुबह की पूजा करने के बाद आप फलाहार कर सकते हैं, चाहे तो जलाहार भी कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो निर्जल भी ये व्रत धारण कर सकते हैं। वैसे अपनी शारीरिक क्षमता का ध्यान रखते हुए ही आपको व्रत करना चाहिए। इस व्रत को आप फलाहार के द्वारा जैसे कि फल, जूस, फलों का रस, दूध इत्यादि लेकर, मतलब फलाहार और जलाहार के द्वारा व्रत धारण कर सकते हैं। और हाँ, कई भक्तों के प्रश्न आते हैं कि अगर हम निर्जल व्रत ये धारण करते हैं तो फिर हमें किस प्रकार जल ग्रहण करना चाहिए, मतलब कब तक हम निर्जल रहें। देखिए, अगर आप निर्जल व्रत धारण करते हैं, मतलब पूरी तरह से अगर आप निर्जल व्रत धारण करना चाहते हैं, तो जब आप एकादशी का व्रत करते हैं जिस दिन से, उस दिन जब आप स्नान करेंगे तो स्नान से पहले आप जल पी सकते हैं, स्नान के बाद आपको जल ग्रहण नहीं करना है। फिर इसके बाद अगले दिन जब आप पारण करेंगे तभी आप जल ग्रहण कर सकते हैं। मतलब द्वादशी तिथि के दिन सुबह की पूजा आराधना करने के बाद, दान दक्षिणा निकालने के बाद ही आप जल ग्रहण कर सकते हैं, अगर आप पूरी तरह से निर्जल ये व्रत धारण करना चाहते हैं तो। लेकिन इस प्रकार से व्रत तभी धारण करना चाहिए जब आप पूरी तरह से शारीरिक रूप से स्वस्थ हों। एकादशी के दिन शाम की पूजा बहुत विशेष होती है, मतलब शाम के समय सूर्यास्त होने से पहले प्रदोष काल में आप प्रदोष काल से पहले स्नान कर लीजिए। इसके बाद अपने घर के मंदिर में शुद्ध घी का एक दीपक प्रज्वलित कीजिए और वहीं बैठकर भगवान श्री हरि विष्णु के मंत्रों का जप कीजिए।
इस समय आप भगवान श्री विष्णु के किसी भी मंत्र का जप कर सकते हैं, चाहे तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप कर सकते हैं, ओम विष्णवे नमः, या फिर अगर आपने गुरु दीक्षा ले रखी है, मतलब कोई गुरु मंत्र है आपके पास, तो गुरु मंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जप कर सकते हैं। और हाँ, भगवत गीता का पाठ एकादशी तिथि के दिन जरूर करना चाहिए, जितना भी आपसे हो सके जरूर कीजिए। आप चाहें तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ भी कर सकते हैं। अगर आप कर्ज से परेशान हैं, किसी भी प्रकार के बंधन से परेशान हैं, यूं समझ लीजिए कि कर्म बंधन से परेशान हैं, तो आपको गजेंद्र मोक्ष का पाठ जरूर करना चाहिए। पूरे दिन पूरी रात्रि में हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, ये महामंत्र है। इस महामंत्र का जितना अधिक हो सके चलते फिरते उठते बैठते अपने मन में स्मरण करते रहिए या फिर बोल बोल कर भी जप करते रहिए। अगर संभव हो तो एकादशी की रात्रि में अखंड दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि अखंड दीपक प्रज्वलित करने से एकादशी व्रत के दौरान जो भी हमसे जाने अनजाने गलतियां हो जाती हैं उनका प्रायश्चित हो जाता है और इस व्रत का संपूर्ण फल फिर हमें प्राप्त हो जाता है। इसलिए प्रयास कीजिए कि आप अखंड दीपक अवश्य प्रज्वलित करें, मतलब रात्रि में ज़रूर कर लीजिए। बहुत से भक्त हैं जो कि पूरे 24 घंटे का भी दीपक प्रज्वलित करते हैं। अगर आप इतना नहीं कर पाते हैं तो शाम को, मतलब रात्रि में ज़रूर जला दीजिए। अच्छा हाँ, एक और चीज़, जैसे कि रात्रि जागरण का विधान शास्त्रों में बताया गया है, लेकिन हम अगर पूरी रात्रि नहीं जाग पाते हैं, जो कि किसी के लिए भी संभव नहीं हो पाता है, कुछ देर जागते हैं लेकिन बाद में तो फिर सो ही जाते हैं, तो अगर हम अखंड दीपक प्रज्वलित करते हैं तो इससे हमारा रात्रि जागरण का ही फल प्राप्त होता है। और आपकी कोई विशेष मनोकामना हो तो अपनी मनोकामना मन में धारण करके भगवान श्री विष्णु से प्रार्थना करके आप हर एकादशी पर अखंड दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं। ग्यारह एकादशी पर लगातार अगर आप अखंड दीपक प्रज्वलित करते हैं और एक ही मनोकामना हर बार कहते हैं तो आपकी मनोकामना भगवान श्री विष्णु की कृपा से अवश्य पूर्ण होती है। और हाँ, इस उपाय को करने के लिए व्रत करना आवश्यक नहीं है, आप बिना व्रत किए भी ये उपाय कर सकते हैं। मतलब भगवान श्री विष्णु की पूजा करने के लिए, दान करने के लिए और एकादशी के दिन उपाय करने के लिए बिल्कुल भी आवश्यक नहीं है कि आप व्रत धारण करें। आप बिना व्रत के भी भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करके इस व्रत का लाभ ले सकते हैं। लेकिन एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है, अगर आप व्रत नहीं भी कर रहे हैं तब भी आपका भोजन सात्विक होना चाहिए, मतलब लहसुन प्याज मांस मदिरा का सेवन आपको नहीं करना है, एकादशी के दिन चावल ग्रहण नहीं करना है। और हाँ, किसी की भी निंदा नहीं करनी चाहिए, किसी की चुगली नहीं करनी चाहिए, अपशब्द किसी को भी नहीं बोलना चाहिए और क्रोध तो भूल कर भी नहीं करना चाहिए। कुछ बातों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो बिना व्रत के भी आपको एकादशी व्रत का फल मिलता है। और हाँ, जो भक्त व्रत भी करते हैं उन्हें भी इन सभी बातों का ध्यान रखना चाहिए। मतलब अपने व्यवहार को, आचार को तो अवश्य शुद्ध रखें। मतलब ऐसा नहीं कि हम व्रत कर रहे हैं लेकिन उसके बाद भी क्रोध कर रहे हैं, अपशब्द कह रहे हैं, किसी की निंदा या चुगली कर रहे हैं, तो हमारे किए गए व्रत का हमें कोई भी फल नहीं मिलता और उल्टा हम पाप के भागी बन जाते हैं। एकादशी का व्रत नियम और संयम का व्रत होता है। जितना अधिक हम नियमों का पालन करते हैं उतना ही अधिक हमें इसका फल मिलता है।
और Ekadashi का व्रत करने के बाद अगले दिन द्वादशी तिथि में हम व्रत का पारण करते हैं। तो द्वादशी तिथि के दिन भी प्रातःकाल जल्दी उठना चाहिए, उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान कर लीजिए, फिर साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके पहले भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए, फिर अपने घर के मंदिर में भगवान श्री विष्णु की विधि विधान से पूजा कर लीजिए। और हाँ, तुलसी में जल डाल दीजिए, क्योंकि Ekadashi के दिन हम तुलसी में जल नहीं देते हैं, लेकिन द्वादशी तिथि के दिन सुबह जब आप स्वयं जल ग्रहण करते हैं उससे पहले तुलसी की विधि विधान से पूजा करके तुलसी में जल अवश्य अर्पित कर दीजिए। फिर इसके बाद आप किसी ब्राह्मण को चाहें तो घर बुलाकर भोजन करा सकते हैं, या फिर आप ब्राह्मण के निमित्त दान की सामग्री निकालकर, दक्षिणा इत्यादि निकालकर, और फिर आप शुभ मुहूर्त में जो भी आप सात्विक भोजन बनाते हैं पहले भगवान को अर्पित कर दीजिए। फिर उसी भोजन में से आप गाय को दीजिए, चींटियों के निमित्त निकाल दीजिए, पक्षियों के निमित्त आप छोटा सा टुकड़ा अपनी छत पर डाल सकते हैं, बालकनी में डाल सकते हैं। इस प्रकार से कुछ जीवों को भोजन कराने के बाद आप स्वयं भी भोजन कर सकते हैं। तो द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 26 सितंबर को सुबह पाँच बजकर एक मिनट पर और समाप्त होगी 27 सितंबर को सुबह एक बजकर पैंतालीस मिनट पर। और हरिवासर की समाप्ति का समय होगा 26 सितंबर को सुबह दस बजकर तेरह मिनट पर। और जो भक्त 25 सितंबर को Ekadashi का व्रत कर रहे हैं, पारण आपको करना है दोपहर में एक बजकर पच्चीस मिनट से तीन बजकर सत्रह मिनट के बीच में। और अगर आप 26 सितंबर को Ekadashi का व्रत कर रहे हैं तब आपको 27 सितंबर को व्रत खोलना है, व्रत का पारण करना है। और पारण का शुभ मुहूर्त आपको प्राप्त होगा सुबह छह बजकर बारह मिनट से सुबह आठ बजकर बत्तीस मिनट तक। तो शुभ मुहूर्त का ध्यान अवश्य रखिए, क्योंकि अगर हम शुभ मुहूर्त में अपना व्रत नहीं खोलते हैं तो हमारे किए गए व्रत का संपूर्ण फल हमें नहीं मिलता। इसलिए Ekadashi के व्रत में पारण के समय का बहुत महत्व होता है। तो दोस्तों, परिवर्तिनी एकादशी 25 और 26 सितंबर दो दिन मनाई जाएगी। आप जिस भी दिन व्रत कर रहे हैं बिल्कुल संशय मुक्त होकर व्रत कीजिए, क्योंकि दोनों ही दिन श्रेष्ठ माने जाएंगे। आप चाहें तो वामन द्वादशी का व्रत कर सकते हैं। अगर आपके मन में 25 सितंबर के व्रत को लेकर थोड़ा सा भी संशय है तो आप 26 सितंबर को वामन द्वादशी का व्रत कर सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार वामन द्वादशी का फल बहुत अधिक माना गया है। मतलब वामन अवतार की पूजा आज के दिन की जाती है और भगवान वामन देव की पूजा करने से हर प्रकार की सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। और परिवर्तिनी एकादशी के दिन भगवान श्री विष्णु के वामन अवतार की ही पूजा की जाती है। तो अगर आप 25 सितंबर को व्रत कर रहे हैं तब भी आपको वामन देव की पूजा आराधना करनी चाहिए और जो भक्त 26 सितंबर को करेंगे उन्हें भी। परिवर्तिनी एकादशी व्रत की कथा की वीडियो आपको थोड़ी देर में मिल जाएगी। और अगर आप प्रदोष का व्रत करते हैं, पूर्णिमा व्रत करते हैं या फिर पूर्णिमा और प्रदोष के बारे में जानना चाहते हैं तो आने वाली वीडियो ज़रूर देखिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।